हेलो हेलो बच्चों, मैं पवन भमोरिया आज आपके लिए सेकंड class में लेकर आया हूँ फिजिक्स के चैप्टर वन के कुछ इम्पोर्टेंट्स ऑब्जेक्टिव और जो हमारे लिए <clears throat> आगे एग्ज़ाम में बहुत काम आने वाले हैं। तो ऑब्जेक्टिव है हमारे ट्वेंटी एट मार्क्स के ऑब्जेक्टिव है और इनको हम कुछ इस टाइप से कवर करेंगे कि हम 10 या 15 यूनिट 10 या 15 वीडियो में ये पूरे कंप्लीट हो जाए। और आज हम हिंदी और इंग्लिश दोनों जो मीडियम है उसके लिए इसको कवर कर रहे हैं। कल हमने जो <clears throat> फर्स्ट वीडियो बनाया था उसमें केवल हमारे पास हिंदी मीडियम का राइटिंग <clears throat> था। आज हमने उसको कंप्लीट किया है हिंदी इंग्लिश दोनों के लिए। तो हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा जो चैप्टर है वो है विद्युत रसायन और उसमें हमको मिल रहे हैं सबसे पहला क्वेश्चन सही विकल्प। ये सही विकल्प मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, लेकिन इसके जो क्वेश्चन है उसमें अगर हमको नहीं भी चॉइस दी हो तो भी हम उसके आंसर बता सकते हैं, ऐसे क्वेश्चन है। तो इसलिए मैंने उसके पूरे जितने भी ऑब्जेक्टिव के ऑप्शन थे वो हटा दिए। तो हम स्टार्ट करते हैं, पहला क्वेश्चन लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, मूल आवेश का मान कितना होता है? The value of original charge is what. तो ओरिजिनल चार्ज की जो वैल्यू होती है वो आपको पता होना चाहिए, पता होगी वो कितनी होती है, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. इसका मतलब एक दशमलव छः गुणी दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम मूल आवेश का मान होता है। दूसरा क्वेश्चन है, एक कुलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? The number of electron in one coulomb of charge. Number of electron <clears throat> in one coulomb of charge find करने के लिए हम यूज करते हैं Q is equal to N into E. One coulomb charge है तो Q की वैल्यू वन हो गई, एन की वैल्यू फाइंड करना है, N one point six into ten to the power minus nineteen. Q का मान एक रख दिया, एन का मान ज्ञात करना है, ई का मान एक दशमलव छः गुणी दस की घात माइनस उन्नीस होता है। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, ये आ जाएगा यहाँ पर <clears throat> बटे में one by six, one point six into ten to the power minus nineteen, nineteen ऊपर चले जाएगा तो हम नाइनटीन को राइट कर सकते हैं ten to the power one into ten to the power eighteen, दस की घात एक गुणी दस की घात अठारह, ये माइनस था तो ऊपर जाकर प्लस हो गया और नीचे आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स। यहाँ पर टेन में अगर वन पॉइंट सिक्स से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर होगा six point two five into ten to the power eighteen. ये है वन कुलाम चार्ज जो है उसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, एक कुलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या। बेटा अगर यहाँ पर आपसे पूछे दो कुलाम में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे, टू कुलाम में, तो हम क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये वैल्यू याद रखेंगे आप, six point two five into ten to the power eighteen जो है वन कुलाम चार्ज में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोटॉन पर मिनिमम चार्ज कितना होता है? A proton has minimum charge on, तो प्रोटॉन जो है उस पर चार्ज होता है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb, लेकिन ये चार्ज होता है प्लस का। सेम चार्ज होता है इलेक्ट्रॉन पर, वो चार्ज कैसा होता है? नेगेटिव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो फोर्थ है वो है the electric flux intensity B at a distance R due to a point charge Q. बिंदु आवेश क्यू के कारण आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ये जो इंटेंसिटी है ये बी से डिनोट की हुई है, हम उसको ई से भी डिनोट कर सकते हैं। तो क्यू आवेश के कारण आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो सूत्र होता है, इंटेंसिटी का जो फार्मूला होता है one by four pi epsilon naught Q by R square, तो ये फार्मूला होता है। तो बहुत बारी क्वेश्चन आया हुआ है, एक पॉइंट चार्ज के लिए ई जो है, इंटेंसिटी जो है वो आर स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, और ये आप राइट <clears throat> ध्यान रखेंगे। एक डाइपोल के लिए अगर ये सेम क्वेश्चन आता है तो हम उसके लिए राइट करते E inversely proportional to the sorry E inversely proportional R to the power three. E जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता वो आर की घात तीन के समानुपाती, ये व्युत्क्रमानुपाती होगी, लेकिन कब, जबकि हम ये द्विध्रुव के लिए बात करें और बिंदु आवेश के लिए बात करें तो ई जो है वो आर के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है the electrical conductivity of vacuum is, विद्युत निर्वात की विद्युतशीलता कितनी होती है, एप्सिलॉन जीरो का मान कितना होता है, what is the value of epsilon naught. तो एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू अगर आपको पता हो 8.85 point eight five into ten to the power minus twelve होती है। और अगर इसकी यूनिट की बात करें तो आपने पढ़ा है Coulomb's law, F is equal to one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. अगर हमको एप्सिलॉन नॉट का फार्मूला मतलब यूनिट चाहिए तो हम यहाँ से फार्मूला एफ को इधर <clears throat> और इसको क्रॉस में राइट कर देंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा F Q one Q two by R square one. यहीं से हमको इसके यूनिट और डायमेंशन फार्मूला दोनों मिल जाएँगे, यूनिट भी मिल जाएगी, इकाई भी मिल जाएगी और हमको क्या मिल जाएगा, इसका मात्रक भी मिल जाएगा। ऊपर क्यू क्यू है तो क्यू के लिए क्या आएगा, कुलाम स्क्वायर, यहाँ पर आएगा न्यूटन और इंटू मीटर का स्क्वायर। तो ये ध्यान रखेंगे कि इसका मात्रक क्या होता है, कुलाम स्क्वायर बटे न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर, जो हम यहाँ राइट कर सकते हैं। ये हो गया एप्सिलॉन नॉट का मान वैल्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समान विद्युत क्षेत्र में किसी द्विध्रुव पी को विद्युत क्षेत्र की दिशा से 180 कोण घुमाने में किया गया कार्य, मतलब the work done is rotating a dipole, dipole moment is P through an angle of 180 degree with the direction of the field in the uniform electric field E will be. अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड में जो वर्क डन है उसका फार्मूला पता है, तो वर्क डन का फार्मूला क्या होता है, P E into one minus cos theta. ये फार्मूला होता है वर्क डन का। जब भी हम डायपोल को थीटा एंगल से रोटेट करते हैं, थीटा की वैल्यू 180 है तो यहाँ पर P E into one minus cos 180 आ जाएगा और कॉस 180 आएगा तो कॉस 180 की वैल्यू माइनस वन होती है। हमारे पास वैल्यू हो जाएगी P one minus minus one और इस टाइप से minus one minus one plus आ जाएगा तो टोटल चार, वर्क डन हो जाएगा टू इंटू पी के इक्वल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे पास एक डायपोल है पी जिसका डायपोल मोमेंट है, उसके कारण केंद्र से आर <clears throat> दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो due to a dipole, dipole moment is P, the electric field intensity E at distance from its centre dipole on. तो आर डिस्टेंस पर हमको क्या ज्ञात करना है, इंटेंसिटी फाइंड करना है। अगर हम बात करें तो ये जो है फार्मूला होता है one by four pi epsilon naught Q और आर स्क्वायर, ये होता है एक पॉइंट चार्ज के कारण। लेकिन अगर हमको डायपोल के कारण बोला है तो डायपोल के कारण इंटेंसिटी का फार्मूला होता है one by four pi epsilon naught P divide by R to the power three. और अगर ये एक्सियल कंडीशन की बात करें तो यहाँ पर टू पी आता है, और इक्वेटोरियल अक्षीय स्थिति की बात करें तो two P by R cube आता है, और अगर इक्वेटोरियल निरक्षीय स्थिति की बात करें तो one by four pi epsilon zero, यहाँ पर के भी पुट कर सकते हैं अगर मीडियम है कोई, यहाँ पी आ जाएगा और are to the power three आएगा। तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था आपको कि अगर पॉइंट चार्ज बिंदु आवेश के कारण ई जो है वो आर स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, और जो डायपोल <clears throat> अगर है तो उसके लिए जो हमारा इंटेंसिटी होता है वो R to the power three के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो वो आपसे डायरेक्ट यही पूछेगा, ये वाला क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। तो याद रखेंगे पॉइंट चार्ज के लिए वन बाय आर स्क्वायर और डायपोल, ये डायपोल के लिए अगर हम बात करें तो one by R to the power क्या होगा, थ्री होगा। एक्सियल स्टेज में यहाँ टू पी आता है और इक्वेटोरियल में ओनली पी आता है। The value of electric field inside a charge hollow sphere is, एक होलो स्फीयर है उसके अंदर मतलब एक आवेशित खोखला गोला है उसके अंदर कहीं पर भी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है। किसी भी खोखले गोले के अंदर कोई आवेश उपस्थित नहीं होता और इस कारण उसके केंद्र पर या अंदर किसी भी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जीरो होती है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी किसी भी स्फीयर के अंदर inside a sphere is always equal to zero, क्योंकि इसके अंदर कोई चार्ज प्रेजेंट नहीं होता बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु में स्थित एकांक धन आवेश से कुल निकलने वाला फ्लक्स। अगर total electric flux by a unit positive charge located in the air, अगर कोई हमारा चार्ज एयर में लोकेटेड है तो उससे टोटल कितना फ्लक्स निकलेगा। तो यहाँ पर गॉसियस थ्योरम आएगी। गॉसियस थ्योरम क्या कहती है कि टो, टोटल फ्लक्स होता है वो जो चार्ज इनसाइड होता है वो इनसाइड जितना भी चार्ज है उसका वन बाय एप्सिलॉन not के मल्टीपल में होता है। अब यहाँ क्यू की वैल्यू कितनी है, वन है। अगर क्यू की वैल्यू वन है, क्योंकि यहाँ पर यूनिट दी है कि एकांक एकांक धन आवेश है, यूनिट पॉजिटिव चार्ज है। अगर एकांक धन आवेश यूनिट पॉजिटिव चार्ज है तो टोटल फ्लक्स जो हो जाएगा वो phi is equal to one into one by epsilon naught और is equal to one by epsilon naught होगा। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। आप इसको देखेंगे तो बहुत बार आया हुआ है। एक ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप रट लीजिए बेटा, हंड्रेड परसेंट आने के चांस है इसके। The dielectric constant of a metal, तो मेटल का डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना होता है आपको पता होना चाहिए। मेटल का डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, धातु का परावैद्युतांक जो के है वो कितना होता है, इनफाइनाइट होता है, अनंत होता है। इसके साथ अगर के फॉर वाटर पूछा जाए तो वाटर के लिए के की वैल्यू आपको याद होना चाहिए, 80 होती है, है ना। वैक्यूम के लिए के की वैल्यू वन होती है और एयर के लिए के की वैल्यू 1.003 के इक्वल होती है। ए वन से थोड़ी सी लार्ज होती है वैक्यूम के लिए, निर्वात के लिए एक से थोड़ा सा ज़्यादा, वायु के लिए, ये वायु के लिए के की वैल्यू एयर के लिए वन, सॉरी वैक्यूम के लिए वन होती है और वायु के लिए 1.003 होती है। अगर बोलने में मिस्टेक हो गई तो मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये किसके लिए, वैक्यूम के लिए, और ये बेटा किसके लिए, एयर के लिए। एयर के लिए 1.003 होती है। हम नॉर्मल वैक्यूम एंड एयर के लिए दोनों के लिए यूज़ करते हैं वन, पर एयर के लिए थोड़ी सी ज़्यादा होती है, 1.003 होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the unit of electric dipole moment. Electric dipole moment P होता है और P is equal to formula होता है Q into two L. अब Q की यूनिट क्या होती है बेटा, कुलाम, और ये जो L है वो लेंथ है तो कुलाम इंटू मीटर, ये हो जाएगी उसकी unit. The unit of electric dipole moment is coulomb into metre. याद रखेंगे, इसका डायमेंशन फार्मूला अगर पूछ ले तो याद होना चाहिए कुलाम के प्लेस पर हम क्या पुट कर सकते हैं, A T, A one T one, और लेंथ के लिए क्या आएगा, एल। तो ये हो जाएगा उसका डायमेंशन फार्मूला। अगर इसको हम प्रॉपर वे में राइट करें तो M zero L one T one A one. Next question, अगर हमारे पास when a charge Q, एक चार्ज है, is placed in electric field of intensity E, तो फोर्स कितना अप्लाई होगा? ई तीव्रता वाले विद्युत क्षेत्र में क्यू आवेश को रखने पर उस पर बल कितना लगेगा? तो आपने पढ़ा होगा, क्या पढ़ा होगा, ई का formula E is equal to F by Q, ये होता है, ये इंटेंसिटी का फार्मूला होता है। Intensity is equal to F by Q. Unit charge पर लगने वाला फोर्स वो क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी होती है। अगर ये चार्ज इधर चले जाए, क्रॉस हो जाए, तो क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई होकर Q into E is equal to क्या होगा, एफ। तो यही आपसे पूछा है कि अगर क्यू चार्ज, क्यू आवेश कहाँ रखा है, ई विद्युत क्षेत्र में, ई इंटेंसिटी के हमारे फील्ड में रखा है, इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो उस पर टोटल फोर्स कितना लगेगा, F is equal to Q into E के इक्वल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत क्षेत्र का मात्रक क्या होता है, what is the unit of electric field. अभी हमने फार्मूला देखा इलेक्ट्रिक फील्ड का, इलेक्ट्रिक फील्ड का फार्मूला होता है E is equal to F by Q. F की यूनिट क्या होगी, न्यूटन और कुलाम। तो फोर्स की यूनिट न्यूटन होती है, चार्ज की कुलाम, तो कुलाम न्यूटन पर कुलाम। यहाँ से हम इसका डायमेंशन फार्मूला भी सीख लेते हैं कि डायमेंशन फार्मूला क्या होगा। तो फोर्स का क्या होता है, M one L one T minus two and इसका चार्ज का होता है ए टी। इसको सॉल्व करते हैं बेटा, क्या हो जाएगा, एम वन आएगा, एल की वैल्यू वन आएगी, टी की वैल्यू माइनस थ्री, ये ऊपर जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा, और minus two minus one minus three हो जाएगा, और ए भी क्या हो जाएगा, माइनस वन। ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है उसकी डायमेंशन फार्मूला उसका क्या होता है, M one L one T minus three A minus one. हमारा जो विद्युत क्षेत्र है उसका विमी सूत्र क्या होता है, तो ये विमी सूत्र है और ये उसका क्या है, मात्रक। इसको हम हिंदी में लिख सकते हैं न्यूटन प्रति कुलाम। न्यूटन प्रति कुलाम जो मात्रक होता है वो किसका होता है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का। अब हमारे पास दूसरा टाइप का एक क्वेश्चन है जो है रिक्त स्थान भरिए। तो फिल इन द ब्लैंक्स है। पहला ही क्वेश्चन बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आवेश का विमी सूत्र क्या होता है? आवेश का विमी सूत्र क्या होता है? आवेश क्या होता है, तो Q, और Q is equal to आपको पता होना चाहिए, Q is equal to या Q by T is equal to I होता है, और Q is equal to I into T होता है।
आई क्या है? करंट है, धारा है, टी क्या है? समय है, टाइम है। अब अगर यहाँ से हम इसकी विमी सूत्र राइट करना चाहें तो ए के आई के लिए ए आ जाएगा और टी के लिए टी होगा, तो ए टी इसका डायमेंशन फार्मूला होगा, विमीय सूत्र होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, दो सजातीय आवेश एक दूसरे को क्या करते? टू लाइक्स चार्जेस आर, तो हमको पता है कि दो सजातीय अगर एक जैसे आवेश है, अगर प्लस क्यू प्लस क्यू है या माइनस क्यू माइनस क्यू है, तो इनमें क्या होता है? रिपल्सन होता है, इनमें प्रतिकर्षण होता है। तो दो सजातीय आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं? प्रतिकर्षित करते हैं, रिपल्ट करते हैं। दो विजातीय आवेश, विजातीय का मतलब एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव है, तो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। दो unlike charges attract to each other, दो विजातीय आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं? आवेशित करते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये जो हमारा जो सेशन चल रहा है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। मैं ये चाहता हूँ कि आप मुझे मेरे चैनल को <clears throat> सब्सक्राइब करें और आगे जितने भी बच्चे हैं उन तक पहुँचाएँ, ताकि 12th वाले जितने बच्चे हैं उनका फ़ायदा हो सके, उनको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल सके। और ये लास्ट टाइम में हम ढूँढने जाएँगे, हमको कोई टीचर समझाने नहीं जाएगा। आपके पास ये अगर गूगल पर या यूट्यूब पर सेव है तो इसका मतलब है कि आप इसको कभी भी देख सकते हैं। किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती आप मुझे वहाँ कमेंट करके बताइए। अगर आपको कोई थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी पूरा फिजिक्स में केमिस्ट्री में कोई सा क्वेश्चन समझना है तो आप मुझे वहाँ पर कमेंट बॉक्स में आपका क्वेश्चन डाल दीजिए कि सर मुझे ये समझना है, मैं उसका भी एक वीडियो लेकर, एक क्वेश्चन का वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हो जाऊंगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक क्या है? The SI unit of a electric field intensity. तो अभी बताया था इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ई होता है बेटा, और ई की यूनिट क्या होती है? एफ बाय क्यू के हिसाब से newton per coulomb. Electric field intensity की तीव्र <clears throat> मतलब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की इकाई न्यूटन प्रति कूलाम होती है। फिर अभी विद्युत क्षेत्र का विमी सूत्र आ गया, dimension formula of electric field मैंने अभी फाइंड करके सिखाया था आपको कि क्या होता है, कैसे होता है। तो E is equal to क्या होता है, एफ बाई क्यू होगा, और एफ बाई क्यू तो एफ के लिए क्या होगा बेटा, M one L one T minus two, ये फोर्स का डायमेंशन फार्मूला होता है, M one L one T minus two. और चार्ज का क्या होगा, ए वन टी वन। अब हम इसको सॉल्व करते हैं तो एम की तो कोई वैल्यू है नहीं, तो एम की वैल्यू जो वन है वन ही रहेगी, एल की वैल्यू वन रहेगी, टी की वैल्यू जो है ये यहाँ पर नीचे भी है ऊपर भी है, ऊपर माइनस टू है, नीचे कितनी है प्लस वन है, ऊपर जाएगा तो वो माइनस का हो जाएगा, तो minus two minus one minus three हो जाएगा, और ए भी जाकर माइनस वन हो जाएगा। तो यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, सॉरी यूनिट बोल गया, dimension formula of electric field या विद्युत क्षेत्र का विमी सूत्र M one L one T minus three M minus one होगा। ओके, नेक्स्ट जो एक आदर्श द्विध्रुव का आकार क्या होता है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है, रट लीजिए इसको, एग्जाम में छपने वाला है। क्या है ये? आदर्श द्विध्रुव का आकार, the shape of an ideal dipole. Dipole क्या होता है? अगर हम two charges, point charge plus Q minus Q, इनको हम कुछ डिस्टेंस पर प्लेस्ड कर देते हैं, रख देते हैं, सिचुएटेड कर देते हैं, वो डिस्टेंस कितना है? टू ए। तो इस पूरे सिस्टम को हम बोलते हैं dipole. It is a dipole. और डाइपोल के लिए कंडीशन है कि अगर ये आइडियल है तो इनका बीच का जो डिस्टेंस है वो मिनिमम होना चाहिए, और मिनिमम डिस्टेंस कितना हो सकता है? जीरो या नेग्लिजिबल। याद रखेंगे the shape of an ideal dipole is negligible or zero. Next question लेते हैं। अगर हमारे पास टू पॉइंट चार्ज है, प्लस क्यू माइनस क्यू, और उनके बीच का डिस्टेंस एल है, तो फिर वही बात है, एक हमारा प्लस क्यू है, एक माइनस क्यू है, उनके बीच का डिस्टेंस कितना है बेटा? एल के equal. Then dipole moment, what is the dipole moment? तो डायपोल मोमेंट फाइंड करना है, two point charges minus Q plus Q are at a distance L. तो what is the dipole moment? तो डायपोल मोमेंट का फार्मूला होता है, दोनों में से कोई एक चार्ज ले लो, कोई भी चार्ज, आपको यूनिट नहीं लेना है, और उसमें कहाँ से मल्टीप्लाई कर दो, डिस्टेंस से, तो क्यू इंटू एल हो जाएगा यहाँ पर डायपोल मोमेंट। सर पर हमने तो कहीं फार्मूला पढ़ा है P is equal to Q into two A, तो क्या है हमको यहाँ टू एल राइट करना पड़ेगा? बेटा फर्स्ट ऑप्शन यही आएगा क्यू इंटू टू एल, पर अगर वो डिस्टेंस एल दे रहा है तो यहाँ पर क्यू इंटू टू एल के प्लेस पर क्या आएगा, क्यू इंटू एल, क्योंकि हमको इनके बीच का डिस्टेंस लेना, वो यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है एल से, ना कि टू एल से, तो ये ऑप्शन गलत होगा वहाँ। अगर यहाँ टू एल आता देन यहाँ भी वैल्यू टू एल हो जाती। एक समान विद्युत क्षेत्र ई में स्थित द्विध्रुव आघूर्ण पी पर लगने वाला अधिकतम बलयुग्म आघूर्ण कितना होगा? In a uniform electric field E the maximum force extracted on the dipole moment P will be. तो <clears throat> मैक्सिमम जो फोर्स होता है वो आपसे पूछा है, तो फोर्स अधिकतम बल आघूर्ण पूछा है, सॉरी, तो अधिकतम टॉर्क पूछा है बेटा। टॉर्क क्या होता है? Torque is equal to P into E into sine theta, P sine theta. तो ये टॉर्क होता है। तो यहाँ पर फोर्स लिख दिया है तो फोर्स नहीं आएगा, टॉर्क आएगा, है ना। हिंदी में सही लिखा है। अधिकतम बल आघूर्ण कितना होगा? तो अगर ई विद्युत क्षेत्र में पी द्विध्रुव आघूर्ण पी पर लगने वाला अधिकतम बलयुग्म आघूर्ण कितना होगा? In a uniform electric field the maximum force extracted on the dipole moment P will be. तो मैक्सिमम फोर्स के इस प्लेस पर टॉर्क आएगा, तो कितना टॉर्क जनरेट होगा? P इंटू साइन थीटा। और मैक्सिमम बोला है तो बेटा साइन थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन, क्योंकि theta is equal to ninety होगा, तो टा मैक्स की वैल्यू जो होती है वो P इंटू ई के इक्वल होती है। तो याद रखेंगे। कभी-कभी इस पर एक और क्वेश्चन आता है, अगर इसका वेक्टर फॉर्म पूछा जाए तो वेक्टर फॉर्म क्या होगा? P into P cross E के इक्वल होगा। याद रखेंगे tau is equal to P cross E. Electric dipole moment is a कैसी क्वांटिटी है, स्केलर और वेक्टर? आप बता सकते हैं इजीली कि P कैसी क्वांटिटी है? P is a vector quantity. तो यहाँ पर P जो है वो कैसी राशि है? सदिश राशि है, वेक्टर फॉर्म है ये, याद रखेंगे हम, तो वेक्टर होता है ये। तो यही पूछा electric dipole moment is a dash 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 quantity, vector quantity होती है और इसकी डायरेक्शन माइनस चार्ज से प्लस चार्ज की ओर होती है, ये भी ध्यान रखेंगे। इसकी जो दिशा होती है वो ऋण आवेश से धन आवेश की ओर होती है। एसआई पद्धति में विद्युतशीलता का मात्रक क्या होता है? In in the SI system the unit of electric conductivities, जो एप्सिलॉन नॉट है उसकी यूनिट पूछी है। विद्युतशीलता इसी को कहा जाता है, एप्सिलॉन नॉट को। तो अभी थोड़ी देर पहले हमने बात की थी बेटा, क्या बात की थी कि इसकी वैल्यू कितनी होती है, इसका मान कितना होता है, इसका मात्रक कितना होता है। एक बार रिपीट कर देता हूँ, आईएमपी क्वेश्चन है, आता रहता है, आएगा। 8.85 into ten to the power minus twelve coulomb square by newton into metre square, ये इसकी यूनिट होती है। रिपीट कर रहा हूँ, इसका <clears throat> अगर आपसे डायमेंशन फार्मूला पूछे तो वो भी हो आपको पता होना चाहिए और इसकी यूनिट भी पता होना चाहिए। तो यूनिट यहाँ से आ जाएगी, मैंने आपको एक फार्मूला बताया था, Coulomb's law one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. तो इसको एप्सिलॉन नॉट को यहाँ पर राइट कर देते हैं और फोर्स यहाँ आ जाएगा, तो यूनिट आ जाएगी कूलाम स्क्वायर, फोर्स की न्यूटन और आर स्क्वायर की मीटर स्क्वायर। इलेवन है, कूलाम व्युत्क्रम वर्ग नियम केवल उन बिंदु आवेशों के लिए सत्य होता है जो खालिस्तान अवस्था में रहते हैं। Coulomb's inverse square law is truly only for दो point charge which remain in the state of बताइए क्या आएगा इसका? कूलाम का नियम कब अप्लाई होगा? तो कूलाम्स लॉ कब अप्लाई होगा? उन्होंने कहा कि भैया स्थिर विद्युत पर अप्लाई होगा, जो चार्ज स्थिर रहते हैं। ये कौन सी कंडीशन में रहते हैं? स्टेशनरी। अगर ये स्टेशनरी कंडीशन में है तो तो अप्लाई होगा, अगर ये मूव कर रहे हैं तो मूवमेंट के साथ कूलाम्स लॉ अप्लाई नहीं होता, वहाँ करंट का फ्लो होता है। इसलिए हम सेकंड चैप्टर सेकंड यूनिट में करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ते हैं। तो ये केवल हमारा कूलाम्स लॉ तब अप्लाई होगा जब हमारा चार्ज कैसा हो, स्टेबल हो, स्टॉप हो, स्टेशनरी कंडीशन में। इसीलिए चैप्टर का नाम है इलेक्ट्रोस्टैटिक। तो स्टैटिक कंडीशन में होना चाहिए, चार्ज ने मूव नहीं करना चाहिए, तब हमारा कूलाम्स लॉ अप्लाई होगा, कूलाम्स इनवर्स लॉ। ठीक है, थैंक यू। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी। हम इनको आप पढ़िए अच्छे से, ध्यान से पढ़िए। इसमें अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है बिल्कुल आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर दीजिए कि क्या प्रॉब्लम है, कहाँ पर आपको समस्या है, हम उसको रिपीट करेंगे। और कोई क्वेश्चन अगर आपको लग रहा है कि हमको ये क्वेश्चन समझना है फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, तो मैं बिल्कुल हाजिर हूँ। आप जो क्वेश्चन बताएंगे मैं उसका सॉल्यूशन लेकर आपको हमारे चैनल पर दूंगा। बस आपको हमारे चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब करना है। Thank you.